हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। और आज के क्लास में Bsc 1st semester वालों के लिए टॉपिक लेकर आए हैं Elastic Constant. जैसा कि हमने आपसे ये पिछले क्लास में भी बता दिया था, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको बता देते हैं भाई, जो इलास्टिसिटी आपका चैप्टर है उसमें हमने आपको पूरा बता चुके हैं कि इलास्टिसिटी क्या होता है, साथ में प्लास्टिसिटी क्या होता है, स्ट्रेस के बारे में हमने कई सारी चर्चा कर रखी है और वहाँ पर स्ट्रेन भी बता रखा है। तो अगर आपने वो क्लासेस नहीं देखे हैं जो इससे पहले दो डाल दिए थे, तो अगर आपने नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। आज की क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, Elastic Constant के बारे में। हमने आपको पिछले क्लास में भी ये बात बताई थी कि भाई इस टॉपिक से हमारा एक जो लॉन्ग का लॉन्ग का क्वेश्चन आता है, रिलेशन पूछा जाता है। अब वो रिलेशन क्या होता है, रिलेशन भाई पूछा जाएगा Elastic Constants में, ठीक है। तो इसीलिए अब हम रिलेशन जानने से पहले पहले हम यही जान लेंगे कि इलास्टिक कांस्टेंट होते क्या क्या हैं। ओके, तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो हमारा Elastic Constant है उसको बोलते हैं वाई। वाई यानी कि Young's Modulus. क्या बोलेंगे, वाई को बोलते हैं Young's Modulus, या आप ऐसे भी कह सकते हैं Young's Modulus को हम किससे डिनोट करते हैं, वाई से करते हैं, ठीक है। ये क्या है हमारा इलास्टिक कांस्टेंट है। क्या है, Elastic Constant. यंग यहाँ पर जो है एक साइंटिस्ट का नेम है। तो Young's Modulus यानी जो आप वाई जब आप डिटरमाइन करेंगे तो फॉर्मूला आपको चाहिए होगा, तो वो फॉर्मूला क्या है होगा, होगा हमारा लीनियर स्ट्रेस अपॉन में लीनियर स्ट्रेन। बस आपको Elastic Constant में ज़्यादा नहीं ध्यान देना है, बस आपको क्या ध्यान रखना है, ये जो फॉर्मूले हम आपको बताएंगे, फिर फॉर्मूले के बेस पर आपकी डेफिनेशन तो बनी जाएगी। फॉर्मूला क्या है हमारा Young's Modulus का, लीनियर स्ट्रेस अपॉन में लीनियर स्ट्रेन, मतलब दोनों तरफ लीनियर है, ऊपर भी लीनियर है और नीचे भी लीनियर है, और बस ऊपर क्या हो जाएगा स्ट्रेस और नीचे क्या हो जाएगा स्ट्रेन। और स्ट्रेस को हम बताए भी थे आपको, स्ट्रेस को किससे डिनोट करते हैं, एफ से, स्मॉल एफ से, और स्ट्रेन को किससे डिनोट करते हैं, ई से। यानी फॉर्मूला हमारा क्या बन जाएगा यहाँ पर, y is equals to F S, यहाँ पर लीनियर था तो एस लगा दिया, एफ एस अपॉन में ई, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्मूला बन जाएगा। अब आप इसकी डेफिनेशन कैसे बनाएंगे, बहुत ईजी है कि it is the ratio of linear stress and linear strain, ये भी लिख सकते हैं। और साथ में चाहे तो हिंदी में लिखना चाहे तो ये भी लिख सकते हैं कि लीनियर स्ट्रेस और लीनियर स्ट्रेन के रेशियो को Young's Modulus कहते हैं, और ये आपके सामने फॉर्मूला। उसके बाद दूसरा होता है हमारा इलास्टिक कांस्टेंट ईटा, ठीक है। इसको क्या पढ़ते हैं हम, ईटा पढ़ते हैं। ये एन बनाएंगे, बस एन का जो दूसरा वाला पार्ट है इसको खींच देंगे नीचे की ओर, ज्यादा बढ़ा देंगे, ठीक है। ये क्या होता है, ईटा होता है। अब ईटा को क्या कहते हैं, Shear Modulus. क्या बोलते हैं, Shear Modulus. अब ये क्या होगा, वहां पर हमारा क्या था, linear stress upon linear strain, वहां पर क्या था, लीनियर लगा हुआ था ऊपर और नीचे, यहाँ पर भाई क्या है, शियर है, तो ऊपर भी शियर नीचे भी शियर, और स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। और हमने आपको शियर स्ट्रेस बताया भी था भाई, शियर स्ट्रेस सॉरी शियर जो स्ट्रेन है इसको टेंजेंशियल स्ट्रेन भी बोलते हैं। टाइप्स ऑफ स्ट्रेन में हमने आपको बताया था सेकंड टाइप था, इसको किससे डिनोट करते हैं, फाई से डिनोट करते हैं।
फॉर्मूला हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर, फॉर्मूला हो जाएगा shear modulus is equals to shear stress upon में शियर स्ट्रेन। और आप इसकी डेफिनेशन क्या बनाएंगे कि it is the ratio of shear stress and shear strain. Okay, उसके बाद थर्ड जो हमारा Elastic Constants है वो क्या है, Bulk Modulus. क्या है, Bulk Modulus. तो बल्क को हम Bulk Modulus को बीटा से भी डिनोट करते हैं, लेकिन आपका जब होगा रिलेशन तो वहां पर हम के से भी डिनोट करेंगे। मतलब जब हम रिलेशन पढ़ेंगे तो Bulk Modulus को के से डिनोट करेंगे, ज़्यादातर के से ही डिनोट किया जाता है, बट आप यहाँ पर याद रखें कि Bulk Modulus को बीटा से भी डिनोट किया जा सकता है। तो Bulk Modulus का भी फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पर प्रेशर अपॉन में वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, ठीक है। तो प्रेशर का मतलब क्या होता है, दाब, तो पी से डिनोट कर देंगे। और वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन क्या होता है, ये भाई स्ट्रेन का थर्ड टाइप है। वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन क्या होगा, ई वी, ठीक है। हमने आपको बताया भी था स्ट्रेन निकालने के लिए जितनी भी लेंथ में चेंज हुआ है उसको आप ऊपर रखेंगे और अपॉन में क्या करेंगे, जो ओरिजिनल आपकी लेंथ है उसको नीचे रख देंगे। ये तो भाई लेंथ की बात हो गई। अगर वॉल्यूम दे रखा है, मतलब यहाँ पर वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन है, तो क्या किया हमने, ऊपर ऊपर जो जितना भी चेंज हुआ है वॉल्यूम में वो रख देंगे, मतलब डेल्टा we हो जाएगा और अपॉन में ओरिजिनल वॉल्यूम हो जाएगा। ये हमारा निकालने का तरीका होता है स्ट्रेन। अगर वॉल्यूम दे रखा है तो वी लिख दीजिए, लेंथ दे रखा है तो एल लिख दीजिए। समझ में आपको आगे स्ट्रेन क्या होता है, चेंज इन डायमेंशन अपॉन में ओरिजिनल डायमेंशन। तो ये तो हमने आपको फॉर्मूला बता दिया था स्ट्रेन का। और Bulk Modulus क्या होगा, के से डिनोट करेंगे और बीटा से भी करते हैं। फॉर्मूला याद रखिए, प्रेशर अपॉन में वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, ठीक है। तो I hope इस क्लास में आपको समझा पाए होंगे कि तीनों जो Elastic Constants है इनको बस आपको क्या करना है, एक बार रीड कर लेना है। तीनों जो फॉर्मूले हैं, पहला वाई, फिर दूसरा हमारा क्या है ईटा, और तीसरा क्या है हमारा के। इससे पहले क्लास में हमने आपको सिग्मा भी पढ़ा दिया था। सिग्मा क्या होता है, पॉइजन रेशियो। क्या होता है, पॉइजन रेशियो। भाई इसके बारे में भी बता दिया था हमने, तो अगर आपने नहीं देखा हो तो देख लीजिए। अब अगले क्लास में जब हम मिलेंगे तो वाई, ईटा और सिग्मा और के, इसमें रिलेशंस होते हैं कुछ, ठीक है। तो चार रिलेशन किसके बारे में हम आपको एक एक क्लास में बताएंगे। और इतना याद रखिए, ये भाई जो रिलेशन है वो आपके लॉन्ग क्वेश्चन में आता है, तो इसीलिए आपका एक लॉन्ग क्वेश्चन यहाँ से प्रिपेयर हो जाएगा। तो I hope सारी बातें आपको अच्छे से समझा पाए होंगे। और इसकी जो पीडीएफ है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भेज शेयर कर दी जाएगी, तो अगर आपने वहाँ पर ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए। Depthstudy नाम से चैनल बना हुआ है, सर्च करेंगे मिल जाएगा। फिलहाल तो डिस्क्रिप्शन में भी हम यहाँ पर लिंक दे देंगे। तो इस क्लास में इतने रखते हैं, अगले क्लास में मिलेंगे इनके रिलेशंस के संग। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।